एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। आज सुबह फरवरी 27 का सेकंड Editorial The Hindu का पढ़ने वाले हैं। Reducing Pain इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा हुआ है लेडीज़ के मेंस्ट्रुअल साइकिल्स पे, जिसके दौरान उनको 5 6 7 दिन बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट से गुजरना पड़ता है। तो क्या इस डिस्कम्फर्ट के वक्त में उनको उनके वर्क प्लेस से छुट्टी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? पेड लीव्स की बात हो रही है यहाँ पे, छुट्टी भी मिले और सैलरी भी मिले। तो ये एक बहस है बहुत बड़ी, एक आर्गूमेंट है जिसके ऊपर आज का Editorial लिखा हुआ है। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इन्फॉर्मेटिव है। आज का क्विज भी आपको दिखा रहा हूँ, 6-7 क्वेश्चंस आपके सामने हैं। मन से आर्टिकल को पढ़ो, कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस को सॉल्व करो, ग्रामर वोकेबलरी मैं आपको साथ-साथ बताता जाऊंगा, बाकी के 3 से लेकर के 7 नंबर क्वेश्चन तक उसको अप्लाई करना। सॉल्यूशंस क्लास के लास्ट में करेंगे। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। ऑलराइट, कह रहा है जी Reducing Pain. देखिए पेन तो आप जानते ही हैं, दर्द को बोलते हैं, है ना। और रिड्यूस करना मतलब किसी चीज़ को ख़त्म करना या कम करना। कह रहा है जी दर्द को कम करना है। मेंस्ट्रुअल साइकिल्स के दौरान लेडीज़ को जो डिस्कम्फर्ट है, कुछ ऐसा क्यों ना किया जाए कि वो डिस्कम्फर्ट उनके लिए बेरेबल हो जाए, कम हो जाए। बात वही कर रहा है ऑन मेंस्ट्रुअल लीव्स की, ऐसी छुट्टियां जो किसी भी वर्किंग लेडी को मिले उसके मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान, है ना। 2 3 4 दिन की उसको पेड लीव्स मिले अपने एम्प्लॉयर से। समझ गए, समझाने की ज़रूरत नहीं है इसमें ज़्यादा कुछ। आगे बढ़ते हैं। आ, ये जो पेन वर्ड है ना, देखो आपका पेपर जो एग्जामिनर है ना, एसएससी बैंक वाला या डिफेंस वाला, वन वर्ड की कोई उसने सीमा नहीं रखी हुई है, ईडियम्स की वोकैब की कोई उसने लिमिट नहीं रखी हुई है। तो एक क्वेश्चन पूछा था मैंने देखा कभी किसी एग्जाम में, पेन किलर के लिए कौन सा वन वर्ड है। अब देखो वैसे तो क्वेश्चन ही अपने आप में अजीब है, अभी पेन किलर खुद ही वन वर्ड है, है ना, पेन किलर खुद ही वन वर्ड है, तो फिर उसके लिए दूसरे वन वर्ड की क्या ज़रूरत हो। पर फिर भी उसने पूछा और सही आंसर था उसका एनाल्जेसिक। ठीक है, तो पूछा हुआ है तो इसलिए आपको बता भी देते हैं। एनाल्जेसिक वो दवाएं होती हैं जो आपको पेन रिड्यूस कर, पेन को रिड्यूस करती है ना, आपको पेन सहने की क्षमता देती हैं। वैसे ही जैसे कुछ दवाइयाँ होती हैं जिनको बोलते हैं सोमनीफेरस, ये वो दवाइयाँ होती हैं जो आपको नींद दिलाती हैं, है ना। तो ये वन वर्ड्स हैं कुछ दवाओं से रिलेटेड, थोड़ा गूगल पर सर्च मारोगे तो 4-5 है, याद कर लेना। पेन वाला हो गया एनाल्जेसिक, द-, नींद लाने वाली दवाइयों को बोलते हैं सोमनीफेरस। चलिए आगे बढ़ते हैं, टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है जी all constraints on the road to achieve gender equality must end. कह रहा है सभी जो कंस्ट्रेंट्स हैं, अब ये कंस्ट्रेंट क्या होता है, रास्ते की रुकावटें, बाधाएं, लिमिटेशंस, पाबंदियां। कह रहे हैं सारी रुकावटें, सारी पाबंदियां जो हैं, और किस रोड की तरफ, किस रास्ते की तरफ, वो रोड, वो रास्ता जो अचीव करने का है, पाने का है जेंडर इक्वालिटी को, लैंगिक समानता को, आदमी और औरतों को दोनों को बराबरी से ट्रीट किया जाए। कह रहे ये सारी कंस्ट्रेंट्स जो है ना इस रोड में, इनको ख़त्म होना पड़ेगा, कंस्ट्रेंट्स मस्ट एंड।
बहुत ही सिंपल सा सेंटेंस है, मेरे ख्याल से देखने वाला कुछ है नहीं इसमें। कंस्ट्रेंट्स आपका सब्जेक्ट है, मस्ट एंड इसकी वर्ब है, मॉडल वर्ब लगी हुई है, साथ में वर्ब की बेस फॉर्म, बेस फॉर्म को लगाया गया है। कंस्ट्रेंट, रेस्ट्रिक्शन, लिमिटेशन, बाधाएं, हिंड्रेंस, डेटरेंस, ऑब्स्टेकल, है ना, ये सब एक दूसरे के सिनोनिम है। चलिए अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे, इस आर्टिकल की सारी वोकैब आपको दिखा देते हैं ताकि आप इसको स्मूथली पढ़ सकें। और उसी के साथ में जिन प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, वाई टी ऐप को डाउनलोड करो, आपकी अपनी ऐप है। फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक रखा है इसी वीडियो के नीचे। ऐप पे आपको मिलेंगे courses for writing, SSC and banking. Writing course में डिस्क्रिप्टिव लिखना सीखते हो, यूपीएससी या किसी भी एग्जाम के लिए essay, summary, report, précis. Almost sixty to eighty hours का कोर्स है। अच्छे ढंग से करोगे तो इंडिपेंडेंटली राइट करना सीख जाओगे इन इंग्लिश। ये कोड लग रहा है, इसको लगा करके आप फायदा ले सकते हैं आज मिडनाइट तक 475 में। अभी इसका प्राइस बढ़ने वाले हैं नेक्स्ट मंथ से, उससे पहले फ़ायदा जरूर से लें। बैंकिंग कोर्स के अंदर आपको पूरा बैंकिंग का सिलेबस, क्लरिकल और पीओ, प्रीलिम्स और मेंस का प्लेंटी ऑफ प्रैक्टिस सेशंस के साथ में कवर करवाया जाता है। तो सही अप्रोच देख करके कैसे मार्क्स को बूस्ट करना है ये बैंकिंग कोर्स में सीख सकते हैं। इसी तरीके से एसएससी के कोर्स में एसएससी के सभी एग्जाम्स का प्रीलिम्स और मेंस आपको तैयार करवाया जाता है। एक एक वैरायटी के क्वेश्चन को डिटेल्ड अप्रोच के साथ में करना सिखाया जाता है। कोर्सेज से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, ये टीम का नंबर है, आप इस पर व्हाट्सअप करके टीम से बात कर सकते हैं। ऐप का लिंक इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में रखा हुआ है। चलिए अपनी वोकैब शीट है, कंस्ट्रेंट से शुरू करेंगे और छः सात वर्ड्स हैं अपने पास। आज वोकैब काफ़ी हैवी है। कंस्ट्रेंट आपको बता ही दिया अभी, कोई पाबंदी हो, कोई बाधा हो रास्ते में किसी काम को करने में, कंस्ट्रेंट कहलाती है। जैसे आपको पढ़ाई करनी है, डॉक्टर बनना है, लेकिन फाइनेंशियली आप इतने स्ट्रांग नहीं हो कि आप किसी प्राइवेट कॉलेज में जा सको और समझ गए ना, फैमिली अफोर्ड नहीं कर सकती है डॉक्टर की पढ़ाई, तो ये कंस्ट्रेंट है आपकी डॉक्टर बनने की। समझ रहे हैं? ऐसे इन वर्ड्स को आपको अपनी रूटीन लाइफ में बिठाना पड़ेगा, तभी ये आपके साथी बनेंगे। कंस्ट्रेंट को रेस्ट्रिक्शन, लिमिटेशन भी बोलते हैं। The biggest constraint in expansion of a company's business is lack of finances. सबसे बड़ी रुकावट किसी भी कंपनी के फाइनेंशियल एक्सपेंस में जो एक्सपेंशन में आती है, फैलाव में आती है, वो होती है लैक ऑफ, यानी कि कमी ऑफ पैसे की। पैसे की कमी की वजह से कंपनियां एक्सपेंड नहीं कर पाती हैं। चलिए अगला वर्ड देखते हैं। कंस्ट्रेंट तो बड़ा सिंपल वर्ड था। अब एक वर्ड है डेटरेंट, काफ़ी मिलता जुलता है कंस्ट्रेंट वर्ड से। कंस्ट्रेंट तो है आपकी सीमाएं, आपके समझ गए ना, पाबंदियां जो आपके ऊपर लगी हुई हैं। डेटरेंट होती है आपके रास्ते की रुकावट। वैसे तो सेम वर्ड है दोनों, आपकी पाबंदियां ही तो आपके रास्ते की रुकावट है, है ना, लेकिन दोनों के लिए अलग स्पेसिफिक, स्पेसिफिक वर्ड्स लगे हुए हैं अपने पास। पाबंदी के लिए कंस्ट्रेंट और साफ साफ जो रुकावट बनी हो रास्ते की उसके लिए डेटरेंट। डेटरेंट को impediment, hurdle, obstruction, hindrance, stumbling block, road block, handicap, सभी वर्ड से बताया जाता है। याद रखने वाला वर्ड है जो देख लो आप, इनकम्ब्रेंस और हिंड्रेंस। ठीक है, रास्ते की रुकावटें, इनकम्ब्रेंस और hindrance. Corruption is a major encumbrance और हिंड्रेंस और deterrent in the growth story of India. Corruption जो है सबसे बड़ी जो है रुकावट है भारत की ग्रोथ की स्टोरी में, विकास की कहानी का। चलिए अगला वर्ड देखते हैं, एनश्राइंड। एनश्राइंड, श्राइन क्या होता है? दरगाह। दरगाह में क्या होती है? Dead body.
समझ गए ना, मतलब बॉडी के ऊपर ही दरगाह बनाई जाती है किसी संत महात्मा की। तो श्राइन क्या होती है? दरगाह के अंदर एक रखी हुई बॉडी होती है। अगर आप एनश्राइंड हैं या कोई चीज़ एनश्राइंड है तो वो बिल्कुल उसी तरीके से अंदर बसी हुई है किसी दूसरी चीज़ के, जैसे कि एक डेड बॉडी एक श्राइन के अंदर बसी होती है। दरगाह में एक बॉडी होती है, एक कब्र होती है, उसके ऊपर ही श्राइन बना करके लोग आते हैं, अपनी पूजा अर्चना इबादत करते हैं और चले जाते हैं। तो श्राइन में तन जो है बॉडी बसी हुई है, है ना। एनश्राइंड हर वो चीज़ है जो तो किसी दूसरी चीज़ के अंदर बसी हुई है, जो उसका हिस्सा बनी हुई है। यूज़ करके दिखाता हूँ इस वर्ड को, तब दिमाग में बैठेगा। Our fundamental rights and duties are enshrined in our constitution. हमारे मूल अधिकार और कर्तव्य बसे हुए हैं, एनश्राइंड हैं, अंतर्निहित हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के। कॉन्स्टिट्यूशन है तो ये चीज़ें भी हैं, सब साथ में मिली जुली हैं। कहने का मतलब ये। Entrenched, inherent, embedded, deep seated, deep rooted, innate, ये सारे वर्ड्स बार बार आएंगे इसके सिनोनिम बन के इस वर्ड के। आज जो आर्टिकल में आप वर्ड देखेंगे ना, वो आप देखेंगे एंट्रेंस्ड, लेकिन एडजेक्टिव फॉर्म में नहीं, वर्ब फॉर्म में। एनश्राइंड मतलब अंदर बसा हुआ, लेकिन अगर मैं एनश्राइन लिख दूं खाली, इसको निकाल दूं और इसको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बना दूं, तो इसका मतलब होता है अंदर बसाना। बात समझे मेरी बात को? वर्ब की थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव अंदर बसा हुआ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मेन वर्ब अंदर बसाना। तो बसाने के लिए इस वर्ब को यूज़ करेंगे आज के आर्टिकल में, जहां करेंगे वहां बता दूंगा। चलो अगला वर्ड है स्टिग्मा। स्टिग्मा का मतलब होता है कुंठा, अ सिंबल ऑफ डिस्ग्रेस। जैसे कुछ लोगों को स्टिग्मा होती है गरीब होने की, जबकि गरीब होना कोई बड़ी बात नहीं है और कोई बुरी बात नहीं है। देश पूरा ही गरीब था आज से पचास साल पहले। कुछ लोगों को लेकिन फिर भी लगता है कि हम तो गरीब हैं। या कुछ लोगों को स्टिग्मा होती है कि हम गांव से आते हैं, देहाती हैं। तो ये स्टिग्माएं हैं, ये सिंबल ऑफ डिस्ग्रेस हैं जो आपने खुद अपने ऊपर लिए हुए हैं। वैसे तो ये सब चीज़ें आपके नॉर्मल रूटीन का, नॉर्मल लाइफ का पार्ट होनी चाहिए, समझे ना। ऐसे इस वर्ड को कनेक्ट करके रखो। आपको स्टिग्मा हो सकती है गांव से होने की, आपको स्टिग्मा हो सकती है अंग्रेजी ना जानने की या पैसे वाला ना होने की। कह रहे जी Asian female population is still fighting the stigma around girls pursuing higher studies and running businesses. Asia की जो फीमेल पॉपुलेशन है आज भी फाइट कर रही है इस कुंठा से, स्टिग्मा से, जो स्टिग्मा है लड़कियों के हायर एजुकेशन को पाने की या किसी बिजनेस को रन करने की। तो एशिया में आज भी ऐसी लड़कियों को थोड़ा सा, समझ गए ना, उस तरीके से देखा जाता है कि ये तो बड़ी फास्ट फॉरवर्ड गर्ल है, अपना बिजनेस भी चलाती है, हायर एजुकेशन भी करना चाहती है, तो ये स्टिग्मा है। वर्ड आर्टिकल में आएगा। चलिए सेकंड लास्ट वर्ड आज का सेंश्योर, एक नाउन भी है एक वर्ब भी है। जब मैं ये बोला करूँ ना नाउन भी है वर्ब भी है, उस वर्ड की तरफ खास ध्यान देना है। नाउन फॉर्म में वर्ब सेंश्योर का मतलब होता है इस वर्ड का कड़ा क्रिटिसिज्म या कड़ी आलोचना। वर्ब फॉर्म में किसी को कड़े से आलोचना करना है ना, किसी की बहुत ज़्यादा, समझ गए ना, आलोचना करना, क्रिटिसाइज करना बैडली। नाउन और वर्ब एक ही फॉर्म में दोनों वर्ड्स जो है, ये वर्ड जो है आपको मिलेगा। The minister has been subject to severe censure since the scam came to light. जो मिनिस्टर है वो सब्जेक्ट टू रहा है, अधीन रहा है। सब्जेक्ट टू आप जानते हैं अलग ही फ्रेज है अपने आप में। सब्जेक्ट टू का मतलब होता है किसी चीज़ के अधीन होना। तो मिनिस्टर जो रहा है सब्जेक्ट टू रहा है बहुत कड़ी आलोचना के जब से स्कैम केम टू लाइट हुआ, जब से घोटाला सबके सामने आया।
अब ये जो सेंश्योर वर्ड है ना, सेंसर वर्ड है, इसको denounce, condemn, rebuke, deplore, decry सभी वर्ड से बताया जाता है। आज आप कंडेम नाम का वर्ड या डिक्राई नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। चलिए लास्ट वर्ड है आज का, इनफैक्ट दो वर्ड्स हो रहे हैं, चलो कोई बात नहीं, अच्छी वोकैब है ना। डिस्पोज ऑफ, ओ एफ नहीं है, ओ सिंगल एफ है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ से छुटकारा पाना। जैसे आपका कुछ पुराने कपड़े हैं, आप उनको डिस्पोज ऑफ करने के लिए क्या करते हो, किसी को दान में दे देते हो, घर के पास जाके किसी को बांट आते हो या फेंक देते हो गली में। तो डिस्पोज ऑफ करने का मतलब ही यही है, किसी चीज़ से छुटकारा पा लेना। ओ डबल एफ नहीं, O single F. Dispose of को गेट रिड ऑफ करना भी बोलते हैं, डू अवे विद करना भी बोलते हैं, डिस्पेंस विद, शेड या इरेडिकेट करना भी बोलते हैं। The killers tried to dispose of the body by throwing it in a river. Killers ने कोशिश किया छुटकारा पाने की बॉडी से, दफनाने जो है ठिकाने लगाने का बॉडी को, इसको रिवर में फेंक के, नदी में थ्रो करके, ठीक है, डिस्पोज ऑफ ही कर रहे थे नदी में फेंक के। चलिए लास्ट वर्ड है इंसिपिड। देखिए इंसिपिड का मतलब होता है बेस्वादा, फीका, और ज़रूरी नहीं है खाने के लिए हो, अगर कोई बात फीकी लगे, कोई आइडिया, कोई विचार, कोई आर्गूमेंट, तब भी आप इंसिपिड वर्ड को यूज़ कर सकते हैं। जो अनइंटरेस्टिंग हो, जिसमें रस ना आता हो, इंसिपिड कहलाता है। जनरली घिसी पिटी बातों के लिए इंसिपिड वर्ड यूज होता है, घिसा पिटा को इंसिपिड बोल देते हैं अंग्रेजी में। The audience were disappointed with the insipid performance of the team. Audience जो थे वो डिसअपॉइंटेड थे। यहाँ पे ऑडियंस को हमने कलेक्टिव नाउन बनाया है, ऑडियंस में बहुत सारे लोग थे, है ना, तो ऑडियंस के जो लोग थे वो बड़े निराश थे फीकी परफॉर्मेंस से टीम की, insipid performance of the team. अब ये जो फीका वर्ड है ना, इसको hackneyed, cliche, banal, trite, bland, vapid, ये सारे वर्ड से बताया जाता है। जितने याद हो उतने याद कर लो, बाकी किसी आर्टिकल में आएंगे। अगर क्लास में रेगुलर हो, चार छः महीने कर रहे हो, तो ये वर्ड चार चार बार आपको मैं रिपीट करवा दूंगा रीडिंग करते हुए, बस इतना ही मैं कर सकता हूँ। तो ये सारे वर्ड्स इसके सिनोनिम है, स्टीरियोटिपिकल भी इसका सिनोनिम है, आज आर्टिकल में देखेंगे। घिसा पिटा है ना, स्टीरियोटिपिकल। चलिए डिटेल में होगी वो कैब, आ जाओ अपने आर्टिकल पे, समरी दे दें आपको किस बारे में लिखा हुआ आपको पता लगे। बहुत सारी एडवांस इकॉनमीज जो है ना दुनिया में, जैसे कि Japan, South Korea, in fact Indonesia जैसी कंट्रीज़ भी, इन कंट्रीज़ ने एक रूल बना रखा है कि मेंस्ट्रुअल लीव्स मिलेगी वर्किंग वुमेन को दो, तीन या चार दिन की, जब वो अपने मेंस्ट्रुअल साइकिल से गुजर रही हों हर महीने। ये पेड लीव्स होंगी, लेडीज़ को ऑफिस आने की ज़रूरत नहीं है, चाहे सरकारी चाहे प्राइवेट कोई भी जॉब वो करती हैं, दो तीन दिन डिस्कम्फर्ट है तो वो घर पे रहेंगी, अपना टाइम पास करेंगी। अब यही बहस इंडिया में भी चल रही है कि क्या ये रूल जो है इंडियन गवर्नमेंट भी ले आए, प्राइवेट और सरकारी दोनों के लिए, सेक्टर के लिए। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है, जब ये रूल आएगा ना, उसके बाद लेडीज़ को प्राइवेट सेक्टर में लेने से लोग कतराएंगे। क्यों कतराएंगे? भाई उसको पता है ये तो छुट्टी पे जाएगी हर, हर महीने तीन, तीन या चार दिन, तो इसको छुट्टी देनी पड़ेगी, तो मतलब ये घाटे का सौदा है। तो एक ऐसा कंट्री जहाँ पे लेडीज़ के साथ में वैसे ही डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, जैसे पहले ही उनको जो है अच्छे से तनख्वाह नहीं मिल रही है, अच्छी जॉब्स नहीं मिल रही है, वहाँ पे ये रूल लाना कहीं उनके लिए लेने के देने की बात ना हो जाए। तो इसी बहस पे ये आर्टिकल आधारित है, दोनों तरह की व्यूज़ आपको बताएगा और लास्ट में सरकार को सजेस्ट करेगा कि क्या करना चाहिए। इसके अलावा भी एक और बड़ी समस्या है जिसकी तरफ सरकार ध्यान नहीं दे रही है। समझ गए, एनालिटिकल टोन है, एनालाइज कर रहा है इस मुद्दे को, दोनों पहलू बताएगा, सरकार के लिए सजेशन भी लाएगा। चलिए शुरू करते हैं पढ़ना। कह रहे जी many barriers on the road to gender equality have been removed comma but many road blocks remain. कह रहे जी बहुत सारे बैरियर्स जो हैं, बाधाएं या रुकावटें जो हैं, कह रहे और किस पे, इस रोड पे, इस रास्ते पे जो है जेंडर इक्वालिटी का, लैंगिक समानता का। कह रहे ये बैरियर्स को रिमूव कर दिया गया है, have been removed, passive voice लगा करके। कह रहे लेकिन बट अभी भी बहुत सारी रुकावटें, बहुत सारे रोड ब्लॉक्स बने हुए हैं, रिमेन हैं, कंटिन्यू हैं। सिंपल सेंटेंस, बैरियर्स की वर्ब है have been removed, road blocks की वर्ब है रिमेन। बैरियर और रोड ब्लॉक दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है। बाधाओं को, रास्ते की रुकावटों को, ऑब्स्ट्रक्शन को, डेटरेंट को, हिंड्रेंस को, स्टम्बलिंग ब्लॉक को, है ना, बैरियर्स या रोड ब्लॉक बोलते हैं। सारे जो वर्ड्स करवाए थे ना अभी वोकैब शीट में, वही वाले बता रहा हूँ, कुछ नया नहीं बता रहा हूँ। चलो और आगे बढ़ते हैं। कह रहे जी women have fought hard to get to the present when thanks to higher education and work opportunities they can dream of balancing work and home. लंबा सेंटेंस है, इतना ही पढ़ लो, इतना इतना पार्ट पढ़ोगे तो बाकी समझ में आ जाएगा अपने आप। कह रहे जी जो वीमेन है, अब ये वीमेन क्या होता है भाई? भाई देखो एक औरत है तो उसको बोलते हैं वुमन और लिखा जाता है एम ए एन, और अगर एक से ज़्यादा हो, अनेक हो, तो एम ई एन लिखा जाता है और इसको बोला जाता है वीमेन। स्पेलिंग में भी फ़र्क है और बोलने में भी फ़र्क है। एक को क्या बोलते हैं वुमन और कई सारियों को क्या बोलते हैं वीमेन। जैसे मैन और मैन, एक आदमी मैन और कई सारे आदमी मैन, एम ई एन। तो ए और ई से आप सिंगुलर प्लूरल बना सकते हैं, तो यहाँ लिखा हुआ है वीमेन। कह रहे जो वीमेन है, जो औरतें हैं, उन्होंने फॉट किया है, लड़ा है बहुत हार्ड, बहुत अच्छे से। और क्यों लड़ा है भाई? गेट करने के लिए, पाने के लिए, पहुंचने के लिए, टू द प्रेजेंट, आज के वक्त तक, प्रेजेंट जो भी चल रहा है। और कह रहे कब? कह रहे जब, when thanks to, thanks to का मतलब होता है की वजह से। कह रहे जब की वजह से, और की वजह से किसकी? हायर एजुकेशन की और वर्क अपॉर्चुनिटीज़ के, अच्छी एजुकेशन की और काम करने के अवसरों की। करें इन दोनों की वजह से आज जब वो ड्रीम ऑफ कर सकती हैं, वो पूरा सपना ले सकती हैं इस चीज़ का जो है बैलेंस करने का वर्क एंड होम को। नहीं तो इनकी समस्या पहले से यही थी पचास सौ सालों से, खास करके भारत जैसे देशों में, काम करें कि घर संभालें। लेकिन आज अच्छी एजुकेशन मिल रही है, वर्क अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है, तो काम भी ऐसा कर पा रही हैं जिससे घर ये बड़े प्यार से साथ में संभाल सकती हैं। आगे क्या लिखा हुआ है जी? आगे कह रहे हैं जी इसके बावजूद though Couple equity is still not a reality for many. कह रहे फिर भी कपल इक्विटी जो है, कपल में दोनों आदमी जो है ना, आदमी और औरत, उनमें जो बराबरी है, जो इक्विटी है, वो अभी भी एक रियलिटी नहीं है कई औरतों के लिए फॉर मैनी। तो औरतें घर परिवार संभाल रही हैं, जॉब कर रही हैं, अच्छी नौकरियां पा रही हैं, वर्क अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, हायर एजुकेशन में भी जा रही हैं, लेकिन बावजूद उनमें घर के अंदर भेदभाव होता है, मियाँ को थोड़ा ज़्यादा आंका जाता है बीवी से, है ना। तो कपल इक्विटी आज भी औरतों के लिए एक रियलिटी नहीं बना है। चलिए, वीमेन की वर्ब है हैव फोर्ट, दे की वर्ब है can dream of, couple equity की वर्ब है इज। थैंक्स टू का मतलब होता है की वजह से, क्या मतलब होता है इसका? बिकॉज ऑफ, ड्यू टू या ओइंग टू। थैंक्स टू में याद रखना, थैंक्स एक नाउन है और नाउन फॉर्म में थैंक वर्ब हमेशा थैंक्स बन के ही आएगा, प्लूरल में आएगा। कई सारे नाउन्स हैं ना जो हमेशा प्लूरल में आते हैं, pants, trousers, glass, glasses, binoculars, arms, arms, है ना, थैंक्स, वेयर अबाउट्स, प्रीमाइसिस। दो दिन पहले कॉन्सेप्ट करवाया था आपको। तो थैंक्स वैसा ही वर्ड है, नाउन फॉर्म में हमेशा अपने पीछे एस लेगा। अब ये आप आज के क्विज में क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है, फिर थैंक्स टू की जगह मैं थैंक टू लिख दूंगा एस निकाल के, आपको इसको थैंक्स टू बनाना पड़ेगा। चलो और आगे बढ़ते हैं। कह रहे जी the battle for rights related to reproductive health has been a hard fought one, but women have been successful at persuading governments to initiate policy changes to improve their health and well-being. कह रहे जी जो बैटल है ना, एक और जंग है। ऊपर कौन सी जंगें हुई हैं दो? पहली दूसरी जंग तो थी अच्छी नौकरी पाने की, हायर एजुकेशन लेने की, वो ये जीत गई। कपल इक्विटी की जंग आज भी ये जीतने की कोशिश कर रही हैं, कोशिश कर रही हैं औरतें कि कपल में इक्विटी हो। कह रहे एक तीसरी जंग भी थी, बैटल थी, जो थी उन हकों की, उन राइट्स की जो जुड़े हुए हैं रिप्रोडक्टिव हेल्थ से। रिप्रोडक्टिव हेल्थ मतलब सेक्सुअल हेल्थ। कह रहे ये जो बैटल है ना, ये भी रही है एक हार्ड फोर्ट वन, एक ऐसी वाली बैटल जिसको बहुत हार्ड फाइट किया गया है, हार्ड फोर्ट बैटल है। कह रहे लेकिन विमेन जो है आखिरकार सक्सेसफुल रही हैं, कामयाब रही हैं, और किस काम में? परसुएड करने में, मनाने में, परसुएड करने में, राजी करने में सरकारों को, गवर्नमेंट्स को, कि वो इनिशिएट करें, वो शुरू करें ऐसे पॉलिसी में चेंजेस को, ऐसे कानून में बदलावों को जो इम्प्रूव करे उनके हेल्थ को और औरतों की वेलबींग को। तो आज से पचास साल बाद अबॉर्शन करवाना बड़ा मुश्किल काम था लेडीज़ के लिए, लेकिन आज नहीं है। तो ये जो सेक्सुअल हेल्थ है ना, इसके लिए इन्होंने फाइट लड़ी है, सरकारों को मनाया है कि हमारे लिए इस तरह से कानून बनाया जाए कि हमारी हेल्थ और वेलबींग हम अपने हिसाब से देख सकें। तो द बैटल की वर्ब है हैज़ बिन, विमेन की वर्ब है have been. Battle singular, women plural, तो यहाँ पे हैज़ बिन, यहाँ पे हैव बिन लगा हुआ है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, हैज़ प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। रिप्रोडक्टिव हेल्थ बता दिया मैंने आपको, सेक्सुअल हेल्थ। रिप्रोडक्शन जो वर्ड है ना, इसका मतलब ही होता है the act of making babies, बच्चे पैदा करने का जो काम है वही रिप्रोडक्शन है। तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ अपने आप ही सेक्सुअल हेल्थ बन जाएगी। परसुएड और डिसुएड दोनों बड़े प्यारे वर्ड्स हैं, स्क्रीनशॉट ले लो इसका प्यारा सा एक, फिर समझा देता हूँ क्वेश्चन कैसा बनेगा।
देखिए परसुएड वर्ड है ना, इसका मतलब होता है किसी आदमी को राजी करना किसी काम के लिए। जैसे मैं आपको राजी कर लूँ कि चल मेरे साथ घूमने चल, आप चलने की इच्छा नहीं है आपकी, आपको पढ़ना है सोना है, मैंने आपको परसुएड कर लिया कि चल मेरे साथ, तो ये हो गया परसुएड। डिसुएड का मतलब होता है किसी आदमी को राजी करना किसी काम को ना करने के लिए। जैसे आपने बोल दिया मैं तो यार पढ़ाई छोड़ रहा हूँ, मैंने आपको डिसुएड किया पढ़ाई छोड़ने से। बात समझ रहे हो? राजी तो इसमें भी किया है, लेकिन किसी काम को करने के लिए नहीं, बल्कि उस काम को ना करने के लिए जो आप करने वाले थे। तो परसुएड और डिसुएड जो है ना, इनकी स्ट्रक्चर अलग होगी। Persuade someone to do something, dissuade someone from doing something. Feel आ रही होगी थोड़ी कॉन्सेप्ट की, यूज करके दिखा देता हूँ। The management is persuading investors to increase their funding. Management जो है मना रही है, राजी कर रही है निवेशकों को, इन्वेस्टर्स को, कि वो अपनी फंडिंग को इंक्रीज कर दें, वो जो पैसा दे रहे हैं उसको बढ़ा के दें। मैनेजमेंट उनको राजी कर रही है किसी काम को करने के लिए। लेकिन यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ the management is dissuading, dissuading investors from selling their stake. यहाँ मैनेजमेंट मना रहा है इन्वेस्टर्स को कि वो एक काम ना करें, और कौन सा काम ना करें, अपना हिस्सा ना बेचें, जो स्टेक है उसको बना के रखें, कंपनी में शेयरों की बिकवाली ना करें। समझ पा रहे हो ना? मनाया यहाँ भी, मनाया यहाँ भी, लेकिन मनाया यहाँ पे किसी काम को करने के लिए और यहाँ मनाया किसी काम को ना करने के लिए। डिसवेड के साथ में फ्रॉम प्लस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म, परसुएड के साथ में टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म। डिटेल में इसीलिए बताता हूँ मैं क्योंकि फिर यही कंफ्यूजन रह जाती है, सर ये दोनों का मतलब राजी करना है तो फिर स्ट्रक्चर क्यों अलग अलग है, दो अलग अलग वर्ड्स क्यों हैं। अब समझ गए ना? चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहे जी in India the maternity benefit act that was enacted by parliament in 1961 has been amended from time to time to give women better benefits. अब ये सेमीकोलन लग गया, इंडिपेंडेंट क्लोज आएगा इसके बाद में, इसी सेंटेंस का पार्ट है लेकिन थोड़ा अलग है। इतने पढ़े। कह रहे जी भारत में जो मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट है ये क्या होता है? मैटरनिटी मतलब आ, माँ बनना है ना, वो आपका मैटरनिटी का प्रोसेस है, है ना, बच्चे को जन्म देना, उसको पालना पोसना, दूध पिलाना, मैटरनिटी। तो कह रहे जो मदरहुड है, जो मैटरनिटी एक बेनिफिट जो मिलते हैं औरतों को, सब औरतों को मिलते हैं, सरकारी हो चाहे प्राइवेट जॉब हो, फॉर्मल सेक्टर में। कह रहा है ऐसा एक एक्ट जो है ना, जिसको इनेक्ट किया था, जिसको गढ़ा था, फॉर्म किया था हमारी पार्लियामेंट में 1961 के अंदर। कह रहे ये जो एक्ट है ना, ये अमेंड किया गया है, इसमें बदलाव लाए गए हैं, और कैसे, फ्रॉम टाइम टू टाइम। अच्छा क्यों लाए गए हैं भाई बदलाव? इसलिए लाए गए हैं टू गिव, देने के लिए औरतों को और ज़्यादा बेहतर बेनिफिट्स। तो ऐसा इंडिया में हुआ है। अब ये कैसे कैसे हुआ है आगे सेमी कॉलम लाके बता रहा है आपको। कह रहे for instance paid maternity leave has been extended from the earlier 12 weeks to 26 weeks. कह रहा है उदाहरण के लिए जो पेड मैटरनिटी लीव होती है, पैसा दे करके एक लीव मिलती है औरतों को 6 महीने की, आजकल 6 महीने की मिल रही है, पहले 3 महीने की मिला करती थी। कह रहे ये जो लीव है ना, मैटरनिटी लीव, ये बढ़ा दी गई है 12 हफ्तों से 26 हफ्तों तक।
समझ गए ना? अगर कोई लेडी है जो फॉर्मल सेक्टर में हो, चाहे किसी प्राइवेट बैंक में हो, लेकिन अच्छी जॉब में है ना, और सरकारी में हो, तो बच्चा पैदा करने के एवज में या बच्चा पैदा करने के बिल्कुल बाद छः महीने के लिए उस लेडी को मिलती है सरकार से या प्राइवेट सेक्टर में छुट्टियाँ। सरकार तो फिर दो साल की छुट्टियाँ और भी देती है, वो भी पेड होती है ना, सरकार में तो और भी बहुत कुछ मिलता है। तो ऐसे अमेंडमेंट लाए गए हैं मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट में। एक्ट की वर्ब है हैज़ बीन अमेंडेड, पैसिव वॉइस में हैज़ बीन प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। दैट की वर्ब है वॉज इनेक्टेड। मैटरनिटी लीव की वर्ब है हैज़ बीन एक्सटेंडेड। कह रहे जी it is in this context that the Supreme Court of India's directive to a petitioner to approach the Union Ministry of Women and Child Development to frame a policy on menstrual paid leave has to be seen. कह रहे जी ऊपर हमने जो इतना पूरा ज्ञान दिया है ना आपको, कह रहे जी यही वो कॉन्टेक्स्ट है, it is in this context. कह रहे जी यही वो पूरी बात है, यही वो पूरा बैकग्राउंड है जिसमें दैट हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है उसका जो डायरेक्टिव है, उसका जो एक नया ऑर्डर आया है, और किसके लिए आया है? डायरेक्टिव आया एक पिटिशनर के लिए, याचिकाकर्ता के लिए, जिसने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन डाली होगी। और क्या डायरेक्टिव है कि ये जो पिटिशनर है ये अप्रोच करे, जाके मिले हमारी ministry of women and child development के अफसरों से, डब्ल्यू सी डी डिपार्टमेंट के लोगों से। और क्यों मिले, क्यों अप्रोच करे कि यही लोग फ्रेम करें, यही लोग बनाएं एक पॉलिसी को जो हो मेंस्ट्रुअल पे लीव पे, ऐसी छुट्टियां जो औरतों को मेंस्ट्रुअल पेन से छुटकारा दिलाने के लिए हर महीने मिलती हों। कह रहे जी इसी कॉन्टेक्स्ट में ना इस डायरेक्टिव को हैज़ टू बी सीन देखा जाना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट बड़ा समझदार है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, भाई आपने हमें बोला है कि छुट्टियां दिलाओ, तो हम नहीं दिलाएंगे छुट्टियां। हमारा ये डिपार्टमेंट जो है ना मिनिस्ट्री का, ये ऑलरेडी बहुत अच्छे अच्छे काम कर रहा है औरतों के लिए। तो पिटिशनर को बोला भाई जो मुझे कह रहे हो ना, मैं तुम्हें बोलता हूँ कि इस डिपार्टमेंट को जाके बोलो, फिर देखते हैं डिपार्टमेंट क्या करता है। तो कोर्ट ने खुद पढ़ने की बजाय बीच में पिटिशनर को डिपार्टमेंट के पास में अप्रोच करने के लिए बोल दिया। इट की वर्ब है इस, डायरेक्टिव की वर्ब है हैज़ टू बी सीन, है ना, to be seen passive infinitive है। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कहानी समझ रहे हो ना पूरी? किसी आदमी ने पिटीशन लगाई, फिर सुप्रीम कोर्ट ने उसको सुना, फिर बोला कि तुम जाओ डिपार्टमेंट के पास, फिर क्या बोला सुप्रीम कोर्ट ने आगे ये बोला, pointing out that there are different dimensions to it, a three जज bench led by Chief Justice of India Mister Chandrachud said the biological process must not become a disincentive for employers offering jobs to women. कह रहे जी पॉइंट आउट करते हुए, इशारा करते हुए दैट इस चीज़ पे कि वहाँ पे अलग अलग डायमेंशन है, अलग अलग आस्पेक्ट या पहलू हैं। डायमेंशन मतलब पहलू समझ लो ना, आस्पेक्ट समझ लो कि बहुत सारे अलग पहलू हैं इस पूरे मामले के। सिर्फ यही पहलू नहीं है कि औरतों को दर्द हो रहा है तो छुट्टी दे दो। कह रहे जी पॉइंट आउट करते हुए इस चीज़ को कि और भी कई पहलू हैं। जो तीन बेंचों की एक जज, तीन जजेस का जो बेंच था, जो लेड बाई था, जिसकी अगुवाई में थे हमारे जस्टिस चंद्रचूड़ साहब, सी जे आई जो ऑफ इंडिया हैं। कह रहे इस बेंच ने ऐसा कहा कि जो बायोलॉजिकल प्रोसेस है, जो नेचुरल प्रोसेस है औरतों की बॉडी में, इसको नहीं बनना चाहिए, मस्ट नॉट बिकम एक डिसइंसेंटिव। देखिए डिसइंसेंटिव का मतलब होता है एक सज़ा।
एक डिस्क्रिमिनेशन का बहाना है ना, इंसेंटिव का बिल्कुल उल्टा है। तो इसको एक सज़ा नहीं बनना चाहिए एम्प्लॉयर्स के लिए, जो लोग एम्प्लॉय रखते हैं यानी मालिक हैं जो कंपनियों के, और वही एम्प्लॉयर्स जो जॉब्स देते हैं वीमेन को। समझ पा रहे हो ना? जैसे ही ये रूल बनेगा कि औरतों को छुट्टी देनी है हर महीने चार दिन की, तो एम्प्लॉयर औरतों को जॉब देना बंद कर देंगे। औरतों की भलाई के लिए लॉ बनाया सुप्रीम कोर्ट ने और औरतों को नौकरी मिलनी बंद हो गई। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला भाई ये सीधी सीधी बात नहीं है, इसमें कई पहलू हैं, कई डायमेंशंस हैं। हम तो यही बोलेंगे कि एक बायोलॉजिकल प्रोसेस को कुछ ऐसा ना कर देना कि औरतों के लिए वो डिसइंसेंटिव बन जाए, उनके लिए नौकरी मिलना मुश्किल हो जाए। बेंच की वर्ब है सेड, बायोलॉजिकल प्रोसेस की वर्ब है must not become. Disincentive encouragement का या इंसेंटिव का बिल्कुल उल्टा है, इसको डिसएनकरेजमेंट भी बोलते हैं। चलिए और आगे बढ़ते हैं, और क्या बोला इन्होंने? कह रहे जी a petition had sought the court's direction to states to frame rules for granting menstrual pain leave for students and working women. कह रहे एक पटिशनर था, एक पटिशन थी, पटिशन आप समझते हैं ना, याचिका। आप कोर्ट में जाएं और किसी मामले को कोर्ट के सामने रखें और बोलें कि मुझे इस पर इंसाफ चाहिए। तो कह रहे ऐसे एक याचिका आई थी कोर्ट के पास में, एक रिक्वेस्ट आई थी। इस याचिका में इस चीज़ को सॉर्ट किया गया था, सीक किया गया था। सीक की थर्ड फॉर्म है सॉर्ट। सीक करना मतलब किसी चीज़ को पाने की कोशिश करना या किसी काम को करवाने की कोशिश करना। तो ये याचिका इस काम को करवाने की कोशिश करती थी और वो काम ये था कि कोर्ट का डायरेक्शन हो, कोर्ट खुद निर्देश दे सभी राज्यों को कि ये राज्य जो है ना फ्रेम करें ऐसे कानूनों को जो है देने के मेंस्ट्रुअल पेन की लीव को, और किनको, ऐसी वीमेन को जो या तो स्टूडेंट्स हैं या फिर ऑफिसेज में काम करती हैं। तो ऐसी पिटीशन कोर्ट के पास आई थी, a petition had sought this. लेकिन हुआ क्या हुआ सर ये, but there are apprehensions that these could entrench existing stigma and also result in furthering discrimination. कह रहे लेकिन बात यह है कि इस चीज़ की बड़ी आशंकाएं, बड़े एप्रीहेंशन, बड़े डाउट या बड़े डर हैं दैट वो ये कि अगर ऐसे कानून बन गए तो ये एंट्रेंच कर देंगे, एनश्राइन कर देंगे, अंदर बसा देंगे। और क्या एंट्रेंच कर देंगे? हाल में बैठी हुई स्टिग्मा को, हाल में हमारे समाज में चलती हुई कुंठा को। तो औरतों को लेके वैसे ही बहुत कुंठा चलती है कि इनको घर से बाहर मत निकलने दो, बुरखे पहनाओ, स्कूल में मत जाने दो, हायर एजुकेशन मत करवाओ, जीन्स मत पहनने दो। तो जब ऑलरेडी ऐसी स्टिग्मा चल रही है तो ये चीज़ें इनको और ज़्यादा एंट्रेंच कर देगी इनकी स्टिग्मा को, और हो सकता है रिजल्ट इन हो जाए, इसका नतीजा निकले और आगे भी इनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन फर्दर करने में डिस्क्रिमिनेशन के काम को। समझ पा रहे हो पूरे सेंटेंस को? पिटीशन की वर्ब है हैड सॉट, एप्रीहेंशंस की वर्ब है आर, देयर से क्लोज शुरू हुआ इसलिए वर्ब के बाद में सब्जेक्ट को एप्रीहेंशंस को रखा गया है। एप्रीहेंशंस प्लूरल है इसलिए वर्ब भी प्लूरल है। एप्रीहेंशन मतलब शंकाएं या डर, हिंदी बोलते हैं शंका या डर, दोनों के लिए एप्रीहेंशन वर्ड आता है। दीज की वर्ब है could entrench, entrench, establish, enshrine, किसी चीज़ को अंदर बसा देना है ना, याद है ना वर्ड। स्टिग्मा यानी कुंठा, अ सिंबल ऑफ डिस्ग्रेस। चलिए और आगे बढ़ते हैं, अब आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। अब ये बताएगा कि दुनिया भर में क्या चल रहा है। कह रहा है in India Kerala and Bihar have menstrual pain leave semicolon The food delivery app Zomato has also introduced it. कह रहा है भारत में इन दोनों स्टेट्स की मेंस्ट्रुअल पेन लीव की पॉलिसी है, यहाँ पे पॉलिसी ऑलरेडी चल रही है। और जो फूड डिलीवरी ऐप है जोमेटो, ये भी इंट्रोड्यूस कर चुकी है इस पॉलिसी को। जोमेटो की वीमेन एम्प्लॉयज़ को भी ऐसी छुट्टी मिलती है। केरला बिहार की वर्ब है हैव, हैव, जोमेटो की वर्ब है हैज़ इंट्रोड्यूस्ड। कह रहे जी Indonesia, Japan, South Korea, Spain and Zambia have this policy included in labour laws. कह रहे ये जो सारी कंट्रीज है ना, इन्होंने इस पॉलिसी को इंक्लूड करवाया है अपने इस लॉ में, लेबर लॉ में। इन सभी कंट्रीज की वर्ब है हैव, हैव के बाद में लगी हुई है वर्ब की थर्ड फॉर्म, पॉजिटिव स्ट्रक्चर है। आज पॉजिटिव के अंदर नहीं घुसेंगे, नहीं तो एक घंटा निकल जाएगा इसी क्लास के अंदर। पॉजिटिव आपको करवाया गया है, जिन्होंने बेसिक्स अच्छे से किए, नोट्स निकालो। मेक, हैव और गेट कैसे अपने बाद किस टाइप की वर्ब को लेते हैं। हैव पैसिव में लेता है वर्ब की थर्ड फॉर्म। चलो और आगे बढ़ते हैं। अब इन सब के पास ये पॉलिसी बनी हुई है इन कंट्रीज में। कह रहे जी many feminist have however decried the move saying it will reinforce negative gender stereotypes. कह रहे जी बहुत सारे जो फेमिनिस्ट हैं, औरतों की बड़ाई, औरतों की जो है पक्ष भरने वाले हैं। फेमिनिस्ट आप जानते हैं ना, जो फेमिनिज्म को फॉलो करें। कह रहे इन्होंने हालांकि डिक्राई किया है, कंडेम किया है, आलोचना की है इस हरकत की, और कैसे की है, क्यों की है, ऐसा कहते हुए, सेइंग ऐसा कहते हुए कि ये जो हरकत है ना, ये री इन्फोर्स करेगी और मजबूत बनाएगी नेगेटिव जेंडर स्टीरियोटाइप्स को, जेंडर को लेकर के या औरतों को लेकर के जो घिसी पिटी बातें समाज में चलती हैं जो नेगेटिव हैं। वे औरतों के लिए कहते हैं ना, इनको तो आसानी से नौकरी मिल जाती है, समाज में ऐसा है ना, ये तो काम ज़्यादा नहीं करती हैं, इनको शाम को जल्दी जाना होता है, बाकी लोग रात में रुक के भी ऑफिस में काम करेंगे लेकिन लेडीज़ को नहीं करवाना। तो ये ऑलरेडी स्टीरियोटाइप्स औरतों के लिए बने हुए हैं समाज में। जब इनको चार दिन की और छुट्टी भी देने लग जाओगे ना मेंस्ट्रुअल पेन लीव की, तो ये नेगेटिव स्टीरियोटाइप्स और बढ़ने ही वाले हैं। तो फेमिनिस्ट बोल रहे हैं ऐसा इंसान एहसान हमारे ऊपर मत करो, ये छुट्टी हमें नहीं चाहिए। फेमिनिस्ट की वर्ब है हैव डिक्राइड, डिक्राई करना, कंडेम करना। इट की वर्ब है वी विल, विल रीइंफोर्स। चलो रीइंफोर्स किसी चीज़ को और फोर्स में लाना और मजबूत करना। स्टीरियोटाइप, क्लीशे, हैकनेड, बैनल, याद है ना। कह रहे जी also in India there are other problems in need of addressing such as lack of sanitation facilities in school and at the work place. कह रहे साथ ही साथ भारत में दूसरी भी कई समस्याएं हैं जो इस नीड में है एड्रेस होने की, जिनको ज़रूरत है संबोधित किए जाने की, जैसे कि सच एज, जैसे कि सैनिटेशन की फैसिलिटीज़ का लैक, लैक मतलब कमी, सैनिटेशन मतलब सफाई, फैसिलिटी मतलब सुविधाएं। तो सफाई की जो फैसिलिटी है, बात कर रहा है टॉयलेट्स की या वॉशरूम्स की, तो वॉशरूम्स की जो कमी है स्कूल्स में, या है नहीं या है तो अच्छे नहीं है गांव के अंदर स्कूलों में, और या फिर एट द वर्क प्लेस काफ़ी जगह ऑफिसेज में।
Specially in the formal informal sector, खास करके छोटी जॉब्स के अंदर इनफॉर्मल सेक्टर में जहाँ पे कुछ फॉर्मल जॉब्स नहीं है। तो इसने पूरा फोकस आपका इस समस्या से हटा दिया, ये जो ऊपर हो रही थी। ये आर्टिकल कह रहा है कि ये सब बाद में देख लेना, छुट्टियाँ देनी या नहीं देनी, पहले जो इससे बड़ी समस्या है ना वो ये देखो। सबसे पहले तो टॉयलेट्स बने सब जगह, अगर नहीं बने हुए हैं तो स्कूल्स में या वर्क प्लेस पे, ये समस्या ज़्यादा बड़ी है बजाय इसके कि आपको कितने दिन की छुट्टी किस औरत को किस वजह से देनी है। प्रॉब्लम्स की वो है आर सैनिटेशन, मैंने आपको बता दिया, ये जोड़ा जाता है किससे, वॉशरूम से ना, टॉयलेट से। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी between 2010 to 2020 the percentage of working women dropped from 26% to 19% according to the World Bank data. कह रहे जी इस पीरियड के दौरान 10 साल के जो परसेंटेज ऑफ वीमेन है, ऐसी औरतें जिनका परसेंटेज है काम करने वाले का, है ना, परसेंटेज ऑफ वर्किंग वीमेन जो है वो ड्रॉप कर गया 26 टका से 19 टका पे। तो 2010 में 100 में से 26 औरतें काम करती थी कहीं, 2020 में भारत में सिर्फ 19 औरतें ही काम कर रही हैं। और ये है according to the World Bank data, World Bank के डेटा के हिसाब से। तो ये ज़्यादा बड़ी समस्या है, इन समस्याओं की तरफ पहले गवर्नमेंट को ध्यान देना है। परसेंटेज की वो है ड्रॉप्ड। अब यहीं पे छोटी सी ब्रेक लगाएंगे गाड़ी के। देखो ब्रेक इसलिए लगवा रहा हूँ, दो एरर्स आपने मेरे साथ पढ़ी हैं और उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया। एक तो गई है शुरू में और एक आई है यहाँ पे। मैं आपको एक मौका दे देता हूँ, इस वाली को पकड़ के दिखाओ, फिर शुरू वाली तो मेरे ख्याल किसी के पकड़ में आई नहीं। चलो देखो जी, जब भी कोई रेंज बतानी हो भाई यहाँ से लेकर के यहाँ तक, तो ये जो रेंज होती है ना, या तो बिटवीन एंड के जरिए बताई जाती है या फ्रॉम टू से बताई जाती है। Between Kanpur to Lucknow, between Kanpur and Lucknow या from Kanpur to Lucknow, mix नहीं करना है इनको, बिटवीन के साथ में टू लगाए, फ्रॉम के साथ में एंड लगाए, ऐसा नहीं करना है। यूज़ करके दिखाता हूँ। Flights between India, flights between India to USA generally pass via Turkey airport. जो फ्लाइट्स हैं और कहाँ से, इंडिया से अमेरिका की, जनरली वो पास करती हैं, निकलती हैं टर्की एयरपोर्ट से। देखने में सही है लेकिन गलत है। इंडिया से यूएसए की फ़्लाइट है तो इंडिया टू नहीं, इंडिया एंड यूएसए। एंड क्यों लगाया? क्योंकि बिटवीन लगा हुआ है, बिटवीन के साथ में एंड आएगा। तो ये कन्फ्यूजन होती है कुछ लोगों को कि क्या लगाएं, टू तब लगाना है सर, टू बड़े प्यार से लगाओ अगर यहाँ पे बिटवीन की जगह फ्रॉम लिखाओ। Flight from India to USA generally pass via the Turkey airport. समझ गए? अब ध्यान से देखो, बिटवीन 2010 और 2020, एंड लगाऊं कि टू लगाऊं? एंड लगेगा, ठीक है। द हिंदू वाले ने गलती नहीं की है, जानबूझ के मैंने डाल के रखी थी, देखता था मैं कितने लोग पकड़ पाएंगे। अब जो ऊपर गलती गई है वो भी बता देता हूँ मैं। ये वो कॉन्सेप्ट है वर्ब की आईएनजी फॉर्म वाला टू के बाद में, ऑन द वे टू या ऑन द पाथ टू के बाद में अगर आएगा तो या तो नाउन आएगा या वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी। सारे वो फ्रेज मैं आपको करवा चुका हूँ जो अपने बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म या क्या लेते हैं नाउन को। दिखा दूं ऑन द वे टू को, देखो ध्यान से, on the way to, on the way to, on way to, on road to, on path to, on route to, on course to. To के बाद में या तो नाउन या वर्ब की आईएनजी फॉर्म यानी जेरंड। तो ये सारे फ्रेजेज आपको ऑलरेडी करवाए हुए हैं अच्छे से, बार बार मैं दिखाता भी हूँ, एक स्क्रीनशॉट ले लो अगर लेना चाहते हो तो। टू यहाँ पे प्रेपोजिशन है हर एक फेज में, और प्रेपोजिशन अपने बाद में वर्ब की बेस फॉर्म को नहीं लेती है। With a view to plus में वर्ब की ING form, when it comes to plus में वर्ब की आईएनजी फॉर्म, कंट्रीब्यूट टू प्लस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म। चलिए बढ़े आगे। कह रहा है जी to encourage more women to join the workforce it is imperative they have access to higher education and more opportunities. कह रहे इंकरेज करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए और औरतों को कि वो ज्वाइन करें वर्क फोर्स को। कह रहे ये बड़ा इंपेरेटिव है, इस काम को करने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि इन औरतों के पास एक्सेस हो, पहुंच हो, और किसका, हायर एजुकेशन का और ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ का। तो ये काम भी इंडिया को पहले करना ज़्यादा ज़रूरी है। इट की वर्ब है इज, इंपेरेटिव का मतलब है नेसेसरी ड्यूटी, ऑब्लिगेशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी, फ़र्ज है ना, कर्तव्य है। दे की वर्ब है हैव, दे आया ऑफ कोर्स फॉर विमेन, औरतों के लिए लगाया गया दे को। और क्या कह रहा है जी, कह रहा है जी sometimes, sometimes girls have to drop out from school simply because there are no toilets. कह रहे जी कभी कभी लड़कियों को ड्रॉप आउट करना पड़ता है गाँव से, महज इसलिए सिंपली बिकॉज क्योंकि स्कूल में कोई टॉयलेट नहीं है। ड्रॉप आउट फ्रॉम स्कूल का मतलब समझते हैं ना, पढ़ाई छोड़ना। तो पढ़ाई छोड़ देती है क्योंकि बच्ची बड़ी हो गई है, एट्थ टेंथ के अंदर आ गई है, लेकिन स्कूल में अच्छी टॉयलेट्स नहीं है तो स्कूल नहीं जा रही। गर्ल्स की वर्ब है हैव, टॉयलेट्स की वर्ब है आर। कह रहा है in a world what that should strive to become a better place for all, it is the responsibility of the wider society and governments to ensure that no section is left behind. कह रहे बड़ी समस्या तो ये है कि एक ऐसी दुनिया में जिसको स्ट्राइव करना चाहिए, जिसको कोशिश करनी चाहिए, ट्राई करना चाहिए, अटेम्प्ट देना चाहिए, और क्या करने का, बिकम करने का, बन जाने का एक बेहतर प्लेस सभी के लिए। कह रहा है ऐसी एक दुनिया में ना ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है पूरी तरह से समाज की, वाइडर सोसाइटी की और सरकारों की, कि वो इंश्योर करें कि कोई भी तबका, कोई भी सेक्शन पीछे ना रह जाए, लेफ्ट बिहाइंड ना कर जाए। दैट की वर्ब है शुड स्ट्राइव, दैट आया है वर्ड के लिए, स्ट्राइव करना किसी चीज़ को पाने की, सीख करना है, कोशिश करना। इट की वर्ब है इस, सेक्शंस की वर्ब है इस। कह रहा है जी many countries are trying out 4 day work days for a quality life, while others are offering paternity leave so that parenting can be rightly equally shared. कह रहे जी बहुत सारी कंट्रीज कोशिश कर रही हैं कि वो 4 डे वर्क जो है वर्क डेज बनाएं, वो ट्राई कर रही हैं इस वर्क 4 दिन वाले वर्क वीक को, सोमवार से गुरुवार तक काम करो, शुक्रवार शनिवार रविवार की छुट्टी।
और किसके लिए? क्वालिटी लाइफ के लिए, ज़िंदगी में ज़्यादा आराम के लिए। जबकि बहुत सारी दूसरी जो हैं वो ऑफर कर रही हैं पिता बनने पे लीव को, सरकारी, सरकार की तरफ से फादर बनने पे, चाहे आप कहीं भी काम कर रहे हो, प्राइवेट में या सरकारी में, पैटर्निटी लीव को वो ऑफर कर रही हैं सो दैट, ताकि, सो दैट पेरेंटिंग जो है, बच्चे को पालने का जो काम है वो कैन भी हो सके राइटली एंड इक्वली शेयर्ड, सही तरीके से और बराबरी से साझा, है ना। पिता भी छुट्टी ले, माता भी छुट्टी ले, दोनों को सरकारी छुट्टी मिले, सरकार की तरफ से मिले, दोनों बच्चे को पालें, तो ये पेरेंटिंग को इक्वल बनाने के लिए इस काम को किया जा रहा है। कह रहा है and also to ensure employers do not see recruiting women as an advantage, disadvantage. और इस चीज़ को भी इंश्योर करने के लिए, पक्का करने के लिए कि जो नौकरी देने वाले एम्प्लॉयर्स हैं, जो सेठ हैं, वो ना देखें, डू नॉट सी करें रिक्रूट करना औरतों को, काम पे रखना औरतों को एक डिसएडवांटेज के तौर पे, घाटे के सौदे के तौर पे। तो मैनी कंट्रीज तो यही कोशिश कर रही हैं कैसे भी करके औरतों को रखना जो है एम्प्लॉयर्स के लिए, उनको घाटा ना लगे, है ना, घाटे का सौदा ना लगे, पेरेंटिंग ईजी हो सके, सबको छुट्टी मिले। चलो, कंट्रीज की वर्ब है आर ट्राइंग, अदर्स की वर्ब है आर ऑफरिंग। पैटर्निटी लीव मतलब फादरहुड की लीव, बाप बनने पे लीव। सरकार में अभी पंद्रह दिन की लीव मिल रही है, फिफ्टीन डेज। अगर आप फादर बनते हैं ना तो फिफ्टीन डेज के लिए आपको सरकार की तरफ से, अ, पेड लीव मिलती है, मतलब सैलरी भी मिलेगी, लीव भी मिलेगी। हमारे इंडिया में भी चल रहा है। पेरेंटिंग की वर्ब है can be, can be shared. कह रहे जी all constraints on the road to gender equality and equity must be done away with. कह रहे सारी पाबंदियां जो हैं ऑन द रोड टू, इस रास्ते पे जो है जेंडर इक्वालिटी और इक्विटी का, लैंगिक समानता का, इक्वालिटी, इक्वालिटी इक्विटी एक ही बात है। कह रहे हैं इन सभी पाबंदियों को ना डन अवे विद किया जाना चाहिए, पैसिव वॉइस लगा के इनसे छुटकारा पाया जाना चाहिए, गेट रिड ऑफ या इरेडिकेट किया जाना चाहिए। ठीक है, तो done away with, do away with, उसी की थर्ड फॉर्म बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ पे, बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ पे लगी हुई है। गेट रिड ऑफ भी बोलते हैं, डिस्पोज ऑफ भी, ओ सिंगल एफ लगेगा, डबल एफ नहीं लगेगा। चलिए ये रैपअप करेंगे सेशन को, जल्दी से अपने क्विज पे आ जाओ। इंटरेस्टिंग आर्टिकल था और ये आपको ऐसे क्वेश्चन आजकल डिस्क्रिप्टिव में मिल रहे हैं ना, तो उसके लिए आपको बहुत सारा मसाला मिल गया अब लिखने के लिए। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा है प्राइमरी एप्रीहेंशन क्या है, सबसे बड़ा डर क्या है या शंका क्या है ऐसे एक कानून की इन्फोर्समेंट और इनेक्टमेंट की जो है पेड मेंस्ट्रुअल लीव्स का औरतों के लिए। तो सबसे बड़ी चिंता क्या है, इस लीव के लेने के बाद क्या होने लगेगा, इससे जो है आदमी जो है काम करने वाले मेल वर्कफोर्स उन पर ज़्यादा दबाव आएगा, या इससे एम्प्लॉयर्स को बहुत ज़्यादा कॉस्ट पड़ेगी, उनको महंगा पड़ेगा छुट्टी देना, या जो पेन और डिस्कम्फर्ट है जो इस मेंस्ट्रुअल साइकिल से जुड़ा है वो हर औरत के लिए अलग है, तो सबको बराबरी की छुट्टी नहीं दी जा सकती। और या फिर इसका रीज़न ये है कि ये हो सकता है समाज में जो कुंठाएं हैं उनको और ज़्यादा रीइंफोर्स कर दे और औरतों के लिए डिसइंसेंटिव और डिस्क्रिमिनेशन का माहौल पैदा कर दे ऑफिस के अंदर। तो सबसे बड़ा एप्रीहेंशन क्या है, आप खुद समझदार हैं, आर्टिकल अच्छे से पढ़ चुके हैं, कोशिश करो सही आंसर को निकालो। फर्स्ट कमेंट में मैं मेरा आंसर डाल रहा हूँ, वहाँ से मैच कर लेना फर्स्ट कमेंट में। सेकंड में पूछा है जी कोर्ट का डायरेक्टिव क्या रहा है, कोर्ट का क्या निर्देश रहा है पिटीशन के लिए जो है पेड मेंस्ट्रुअल लीव्स की। तो जब याचिका लगी तो कोर्ट ने क्या उसको रिस्पॉन्ड किया, कोर्ट ने पिटीशन को डिसमिस कर दिया, या कोर्ट ने सजेस्ट किया, सुझाव दिया पिटिशनर को कि वो सरकार को अप्रोच करे ताकि कोई पॉलिसी बनाई जा सके इस पूरे मामले पे, या फिर कोर्ट ने एक एप्रीहेंशन दिखाया, एक डर दिखाया कि पेड मेंस्ट्रुअल लीव जो है वो बन सकती है कुंठा का कारण औरतों के लिए, या फिर आपको लगता है बी और सी दोनों किया कोर्ट ने, या फिर आपको लगता है ए बी सी और तीनों किया। थोड़ा गहरा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, देख लेना, वर्ड्स का खेल है सारा, पता तो आप सभी को है कोर्ट ने क्या क्या किया है, थोड़ा सा वर्ड्स पकड़ोगे ना तब आपको सही आंसर मिलेगा। निकालो, फर्स्ट कमेंट में मैंने आंसर डाल दिया अपना, वहां से कर लेना मैच। अब आ जाओ ग्रामर वोकैब के क्वेश्चंस पे। एक घिसी पिटी चीज़ को, कन्वेंशनल इमेज या नोशन को जो किसी चीज़ से जुड़ा हो, किस वर्ड से बताया जाता है? तो ये सारे वर्ड आपको करवाए हुए हैं घिसी पिटी के, है ना, घिसी पिटी या बेसवादी चीज़ के, कोई भी लिख दोगे एक आंसर आपका मान लेंगे। चौथे में सेंटेंस इंप्रूव करना है, इस फ्रेज में इंप्रूवमेंट की चांस हो सकते हैं, कोशिश करो, देखो इंप्रूवमेंट होती है तो कर दो, नहीं तो नो इंप्रूवमेंट अपना आंसर बन जाएगा। पांचवें और छठवें में दो एरर्स हैं, एरर्स कहाँ मिलेंगी? एक तो मिलेगी इस फ्रेज के आसपास और दूसरी मिल सकती है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है, रूट से लेकर के यहाँ तक। खोजो एरर्स कहाँ हैं, कमेंट्स में मैंने अपना आंसर डाला है, फिर मैच कर लेना। चलिए सातवां है स्टिग्मा, जो वर्ड आपसे पूछा है इसका सिनोनिम क्या होगा? ट्राइट होगा, एंट्रेंच होगा, एनकम्बरेंस होगा या डिस्ग्रेसफुल परसेप्शंस होगा। तो डालो कमेंट्स में आंसर, आउट ऑफ सेवन कितने मार्क्स मिले, मेरे मार्क्स से, मेरे आंसर से अपने आंसर्स को मैच करके एक लाइक और एक शेयर जरूर से दें सेशन को, अगर आपको लगता है वास्तव में सेशन से आप कुछ नया सीख रहे हो, है ना। अंटिल then
कोर्सेज अवेलेबल हैं ऐप पे, जाके फ़ायदा ले सकते हो। टाइम रहते ही कोर्सेज का फ़ायदा लेना है, ऐसा ना हो लास्ट मोमेंट पे आकर के आप मैसेज करें सर पंद्रह दिन रह गए, एक महीना रह गया। अभी जब वक्त है पढ़ने का तो पढ़ाई पे पूरा ध्यान दो। कंटेंट सारा अवेलेबल है एप्लीकेशन पे, राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का। ऐप को जाओ, कमेंट सेक्शन से डाउनलोड करो, फर्स्ट कमेंट से लिंक रखा है। कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर है व्हाट्सअप का, टीम से आप मैसेज करके बात कर सकते हैं।